पर्व किसी भी राष्ट के नागरिकों के लिए सौभिमान और गोरों का प्तीग है। स्वतंत्रता दिवस और गनतंत्र दिवस हमारे राष्ट्रिय पर्व हैं। स्वतंत्रता दिवस और गनतंत्र दिवस पर पूरे देश में सांस्कृतिक कारिकम होते हैं। इस दिन जंडा फहराने का कारिकम, परेड और सांस्क्रितिक आयुजनों के साथ पूरे भारत में मनाया जाता है। हम इस दिन अपने कपड़े, सामान, बौहनों और घरों पर राष्ट्रे धुज तिरंगा लगा कर इस उत्सव को मनाते हैं। और परिवार वह दोस्तों के साथ देश भक्ती का फिल्में देखते हैं, देश भक्ती कारिकम देखते हैं। देश भक्ती के गीत सुने जाते हैं, देश भक्ती की कविताएं बोली जाती हैं। इस दिन कहीं कारिक्रम होते हैं जिसमें संचालन के लिए देशबक्ती शायरी, देशबक्ती कविताएं और देशबक्ती के कोटेशन्स काम में लिए जाते हैं उन कोटेशन्स के लिए मैं आज आपके समय कुछ कवितायं प्रस्तुत कर रहा हूं, कुछ कविताय शायरियां दे रहा हूं, आपको उन सायरियों को अपने कारिकम में संचालन के समय कहीं भी काम में ले सकते हैं एकता ही इस देश की शान है, इसलिए मेरा भारत देश महान है, भरा नहीं जो भाओं से बैती जिसमें रस्धार नहीं, फुरदे नहीं वैपथर है जिसमें सुदेश का प्यार नहीं जिसमें सदेश का प्यार नहीं दीपावली में अली बसे अली रमजान में बसे राम एसा सुन्दर होना चाहिए अपना हिंदुस्तान अलग है भासा धरम जात और प्रांत भेश परिवेश अलग है भासा धरम जात और प्रांत भेश परिवेश पर सब का एक है गोरो राष्ट्र द्वज तिरंगा स्रेष्ट ये शायरियां हम अपने सुरुवात में प्रारंब में देश के लिए बोल सकते हैं कुछ एक शायरियां जो हम तिरंगे के लिए जब तिरंगा पहराए जाए या उसकी भूमी का बांदी जाए तो उस समय के लिए हम काम में ले सकते हैं समाय वतन की लोपर जब कुर्बान पतंगा हो होठों पर गंगा हो हाथों में तिरंगा हो तीन रंग का नहीं वस्त्र ये ध्वज देश की शान है हर भारतिये के दिलों का स्वाबी मान है यही है गंगा यही है माले यही हिंद की जान है और तीन रंगों में रंगा हुआ अपना ये हिंदुस्तान है बस ये बात होओं को बताये रखना रोस नी होगी चिरागों को जलाये रखना लहू देकर भी जिसकी हफाज़त की सहीदों ने उस तिरंगे को सदा दिल में बसाये रखना कुछ नसा तिरंगे की आन का है कुछ नसा मातर भूमी की शान का है हम लहराएंगे हर जगए ये तिरंगा नशाय हिंदुस्तान की शान का है दे सलामी इस तिरंगे को दे सलामी इस तिरंगे को जिससे तेरी शान है सर हमेशा उंचा रखना इसका जब तक दिल में जान है अग कुछ एटिटूड इस्टेटस या हम उसको स्वाभिमान के प्रतीक के रुप में भी बोल सकते हैं लिख रहाओं में अंजाम लिख रहाओं में अंजाम जिसका कल आगाज आएगा मेरे लहू का हरे कत्रा इनकलाब लाएगा दिल से मरकर भी ना निकलेगी वतन की उल्फत मेरी मिट्टी से भी खुस्बए वतन आएगी मेरी मिट्टी से भी खुस्बए वतन आएगी चिंगारी आजादी की सुलगी मेरे जस्ट में है नकलाब की जोलाए लिप्टी मेरे बदन में है मौत जहां जन्नत हो ये बात मेरे वतन में है मोत जहां जन्नत हो ये बात मेरे वतन में है कुर्बानी का जजबा जिन्दा मेरे कफन में है चाहता हूँ कोई नेक काम हो जाए मेरी हर एक सांस देश के नाम हो जाए आजादी की कभी शाम नहीं होने देंगे सहीदों की कुर्बानी वदनाम नहीं होने देंगे बची हो जो इस बूंद भी बची हो जो इक बूंद भी गर्म लहू की तब तक भारत के आँचल को नीलाम नहीं होने देंगे कुछ एक शायरिया जो सहीदों को सरद्धान जिक लिली के रोप में भी पड़ी जा सकती है हम उसका भाव कौन वाचन करें और सहीदों का जहां संस्मरन आए जहां बात आए मैं जला हुआ राख नहीं अमरदीप हूँ मैं जला हुआ राख नहीं अमरदीप हूँ जो मिट गया वतन पर मैं वो सहीद हूँ है नमन उनकों की जो यसकाए को अमरत्व देकर है नमन उनकों की जो यसकाए को अमरत्व देकर इस जगत में शोरिय की जीवित कहानी हो गए है है नमन उनकों जिनके सामने बोना हिमाले जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए है सहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले वतन पे मरने वालों का यही बांकी निसा होगा चड़ गए जो हसकर सूली खाई जिनोंने सीने पर गोली हम उनको प्रणाम करते हैं जो मिट गए देश पर हम सब उनको सलाम करते हैं सर फरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजें कातिल में हैं वक्त आने पर बता देंगे तुझे आसमा हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में हैं लड़े वो वीर जवानों की तरह ठंडा खून फोलाद हुआ मरते मरते भी मार गए तभी तो देश आजाद हुआ दुस्मन की गोलियों का सामना हम करेंगे आजाद थे आजाद हैं और आजाद रहेंगे अपनी आजादी को हम हर गिज मिटा सकते नहीं सर कटा सकते हैं लेकिन सर जुका सकते नहीं